नमस्कार साथियों कैसे हैं आप सभी मैं विनतिवारी एक बार फिर आपके अपने परिवार SSC ADAR 24-7 में हर दिख स्वागत करता हूँ उमीद करता हूँ और आशा करता हूँ आप सभी दोस्त अच्छे होंगे मस्त होंगे स्वस्त होंगे और अपनी पढ़ाय लिखाई को बह ग्रूप D के एक्जामिनेशन की त्यारी करना चाहते हैं उन सभी लोग के लिए मैं बता दू कि ग्रूप D का क्या प्रोसेज है क्या इलिजबिल्टी चाहिए सारी चीज़ के लिए मैंने एक शौर्ट वीडियो कर रखा है मैं आप लोग को वो वीडियो दिखा देता आप लोग अगर यूटूब पर जाएंगे और वहाँ पर आप SSC अड़ा को जब ओपन करेंगे तो SSC अड़ा में जाने के बाद अभी मैं इस वीडियो के नीचे भी उस वीडियो को लगवा दूँगा जिससे आप लोग को सारी डीटेल अच्छे से मिल सके वैसे आप लो इनफॉर्मेशन और यह है ग्रूब डी फुल इनफॉर्मेशन इन वीडियो को आप देख लिजे तो आप लोग के काफी हद तक डाउट्स को क्लियर कर सकेंगे हम लोग ठीक है बाकी अभी हम लोग चलते है एक्जाम पैटरन और सेलिबस के उपर केवल ग्रूब डी के ठी तो इसको समझते हैं अच्छे से बेटा कि क्या एक्जाम का पैटरन होने वाला है और क्या सेलिबस है जो आपको यहां ग्रूब डी के एक्जाम के लिए फॉलो करना होगा ठीक है ग्रूब डी के एक्जामनेशन तीन स्टेफ में पूरा होता है बेटा पहला स्टेफ होता ह computer based examination, यानि computer based test, जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक, ये sub common होता है, मतलब एक ही exam conduct होता है, दूसरा है physical efficiency test, यानि PET, physical efficiency test, यानि PET, और तीसरा है document verification, यानि DV, ठीक है, अब medical यहाँ पे, मतलब efficiency test का medical यहाँ normal होता है, बहुत सारे छात्रा जैसे हैं, जो group D में पिछली बार join किये हैं, ठीक है बेटा, चले, आगे बढ़ते हैं, अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, एक बात और mention है, the minimum percentage of marks for eligibility in various category are, 40% unreserved, यानि general category को, अगर 100 number का paper होता है, तो 40 number लाना अनिवार है, मतलब 40% से जादा number होने पर ही आप consider होगे, अगर आपका 40% से कम number है, तो आप consider नहीं होगे, जैसे स्कूल के दिनों में होता था था ना, कि 33% से कम number आएंगे, तो आप पास नहीं माने जाओगे, से वही वाली बात यहाँ पर भी है, कि कम से कम 40% general category, OVC 30%, SC भी 30% और ST 25% से कम number नहीं लाने चाहिए, चलिए, अब अगर हम लोग बात करते हैं, तो आपके कौन-कौन से subject आने वाले हैं, तो मैस आएगा, 25 question, 25 number, reasoning आएगा, general intelligence and reasoning, 30 question, 30 question, 30 number, 30 question कितने number है बेटा, यह 30 number ही है, 30 question कितने number है बेटा, यह 30 number ही है, यहाँ पर थोड़ा सा, समझ गए, यस, जितने question उतने number, 30 question, 30 number, डन है, चलिए, फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें, science, 25 question, 25 number, और journal awareness and current affair, 20 question, ओहो, आज तो इन्होंने तो गरबड़ी कर दिया भाई यह, महोदे, चले, 20 question, 20 number, तो in short अगर मैं बोलू यहाँ पर, तो देखो, आपको math में 25 question मिलेंगे, reasoning सबसे ज़्यादा weightage अगर group D में किसी subject का होता है, तो वो हमारा reasoning का है, यहाँ एक अच्छी बात में आपको बताओं बेटा, science का weightage अलग से है, इसका मतला आपको physics, chemistry और bio, हाँ, physics, physics, chemistry and bio, इसको भी अच्छे से पढ़ना होगा, physics, chemistry and bio, इसको भी अच्छे से पढ़ना होगा, that means, यहाँ पर एक बात आप लोग को समझ में आ रही होगी, जो मैंने आप लोग को simply समझाई है, क्या, कि आप लोग का जो है, जो 100 question का paper है, हाँ, जो 100 question का paper है, उसमें अगर आप लोग गौर से देखें, तो 100 number का question, 100 question होंगे, 90 minute आपको समय मिलेगा, यहाँ पर भी negative marking होती है बेटा, और negative marking 1 by 3 है, क्योंकि railway के हर exam में negative marking जो होती है, वो 1 by 3 number की होती है, आई बात समझ में, clear हैं यहाँ तक की बात, चलो, अब हम आगे की तरफ चलते हैं, जब आप written exam qualify कर लेते हो, वैसे देखो, कितनी languages में paper conduct होता है, एहमदाबाद के लोगों के लिए, गुजराती, मराठी, हाँ अजमेर के लिए, गुजराती, पंजाबी, इतनी languages में आपका paper conduct होता है, ठीक है, यहाँ तक की बात समझ जाई, अब देखो, अगर हम लोग यहाँ पर बात करें syllabus के accordingly, तो देखो, हो ला है ना, आपका यह पूरा का पूरा syllabus हो जाएगा यहाँ पर, हाँ, अभी मैं डीटेल में भी दिखा देता हूँ, ठीक है, देन reasoning का हो जाएगा, अच्छा, अब जब आप लोग बेटा, रेटेन एक्जाम दोगे, और रेटेन एक्जाम क्वालिफाई खर लोगे, फिर आपके मन में सवाल आता है सर, फिजिकल एफिशेंसी टेस्ट क्या होगा, क्योंकि मैंने तीन स्टेप बताए, पहला मैंने आपको बताए, रेटेन एक्जाम, दूसरा मैंने पीटी बताए, फिजिकल एफिशेंसी टेस्ट, और तीसरा बताए, मैंने डॉक्मेंट, व है male candidates बोला है should be able to lift and carry 35 kilo of weight for a distance of hundred meter in two minutes in one chance without putting the weight down मतलब आपको 35 kilo का वजन अपने कंधे पर लेना है और दो मिनट में 100 meter की जो दूरी है उसको पूरा करना है बिना उस बोज को नीचे रखे should be able to run for a distance of thousand meter in four minute and fifteen second in one chance मतलब आपको यहाँ पर इस चीज को पूरा करने के लिए मौका जो दिया जाएगा वो एक ही मौका दिया जाएगा one chance one chance मतलब समझ रहा है एक ही मौका दिया जाएगा दूसरा मौका नहीं मिलेगा यह male के हो गया और female candidates आप लोग के लिए क्या बोला है कि आपको 20 किलो का वजन उठाकर दो मिनट में 100 मीटर की दूरी जो है तै करनी पड़ेगी साथी साथ और एक किलो मिटर की दूरी को आपको दोड़ करके तै करना होगा पांच मिनट और 40 सेकेंड में यह exam हर कोई पास कर लेगा और इसको qualifying nature का है और आपको इसे qualify करना ही पड़ेगा इसे आपको qualify करना ही पड़ेगा आरी बास होने यस उसके बाद जब आप ये exam भी qualify कर लेते हो अब यहाँ पर देखो note का कि कुछ point लिखा हो अगर आप लोग देखो however after qualifying the cvt such candidate will have to pass the medical examination prescribed for person with disabilities ठीक है तो आप लोग को अपना medical कराना होगा देना आपका document verification बोला है na rrb group d document verification ठीक है na in paneling of candidates ठीक है तो बोला है based of on the performance of candidate in the cvt subject to their qualifying in pt candidates will be called for document verification हां shortlisted candidate should produce noc for the employee from the employer on the date of his or her dv following which their candidature will be cancelled अगर आप तब तक साड़ी चीज़े नहीं provide कर पाए तो आप cancel माने जाओगे अब मैं आपको लेकर चलता हूँ यह तो मैंने आपको चलता हूँ यह तो मैंने आपको पैटर्न बता दिया अब मैं आपको लेकर चलता हूँ order कर चलता हूँ झा नापको अबिटी अंगी कोईबार चेव टोले नगार नापको भॉरिव पहु तो मैंने आपको ट्राषिंघ कि छ्यूश्च कर चलता है था जापको चलता हैं परक्षा है इस आपको चलता हैं सब्टैब्ले सिस अब्टैब्टैने पनलों कि चलता है and direction and distance GS की जब हम बात करते हैं GS में general science की पहले हम बात कर रहे है physics chemistry, bio हो गई आपकी general awareness में अगर हम लोग बात करने की कोशिस करें, current affair, in science and technology, sports, culture, personalities economics, political and any other subject of importance that is history, geography economics, यह सारी चीज़े यहाँ पर आप लोग को मिल जाएंगी ठीक है न, done है फिर बाकी second stage मैंने आपको बता ही दी है और third stage मैं आपको इस तरीके से चीज़े तो यह आप लोग का detail में मैंने आप लोग को syllabus discuss कर दिया है, अब अगर आप लोग चाहते हो बेटा अच्छे से त्यारी करना, ठीक है तो आप लोग के लिए बेटा, group D का जो है हम नया batch शुरू करने जा रहा है अड़ा 247 की website पर जाईए जैसे ही आप यहाँ पहुचोगे अड़ा 247 की website जैसे पहुचोगे यहाँ all courses देखेगा इस पर चले जाईए, यहाँ पहुचेंगे, यह है देखो railway जैसे railway पहुचोगे, यह है बेटा group D देखो, group D का नया batch भी आ रहा है और यह batch आप लोग को मिल जाएगा मात्र 450 रुपय का कब जब आप मेरा code Y461 लगाएंगे यह batch 6 months valid होगा कितना 6 months valid होगा तो मेरा suggestion यह रहेगा कि आप महाँ pack ले लो railway का यह आप लोग को मात्र 1650 रुपय में पड़ेगा इसके अंदर आप ALP की, RPF Constable की NTPC की, SI की, Railway Group D की सभी exams की त्यारियो clauses कर पाओगे बस आप लोग को coupon code क्या use करना है बेटा, coupon code क्या use करना है Y461 Y461 इसका इस्तेमाल करना है और इस महाँ pack से जुड़ जाना है बेटा यह एक साल तक valid रहेगा और इसमें एक अच्छी बात बता दो इसमें आपको live classes मिलेंगी इसमें आपको live classes मिलेंगी कोई test series, e-book नहीं मिलेंगी लेकिन अगर आप महाँ pack लेते हैं railway पे गया, railway group D पर गया जैसे आप महाँ pack पे क्लिक करोगे देखो आपको 1397 test series, 425 e-book 4889 videos और 500 घंटे की live classes यह सब कुछ मिलेगा बस आपको Y461 इस coupon code का क्या करना है मेरे दोस्तों इस्तेमाल करना है आरी बात समझें तो तुरंत जा करके बेटा इस coupon code का इस्तेमाल करके या तो आप group D का बैच ले लिजे और या तो आप महाँ pack ले लिजे और अपनी तयारी को सुरू कर दीजे मेरे दोस्तों मेरा मानना है आप महाँ pack लिजे फायदा आपका यहाँ जादा है सारे exams के लिए e-book test series भी मिल जाएगी तो होपसो आप लोगो सारी बाते समझ में आ गई होंगी और जिन लोगो डाउट हो मैंने आप लोगो बता दिया यूटूब पर मैंने group D का complete information वाला session किया इस वीडियो के description में भी उसका link आपको मिल जाएगा तो आप सभी लोग जरूर जाकर के उसे देख लिजए ठीक है थैंकियो सो मच जैहिन जैभात वीडियो को like, share और चैनल को subscribe करना बिलकुल मत भूलिएगा में दोस्तों और अभी जितने लोगों को MTS, D.S.S.S.B. के MTS के exam के त्यारी करने उसकी में एक detail information लेकर just अभी आ रहा हूँ आप सब लोगों वहाँ पर मेरे साथ मिल सकते हैं Thank you so much जैहिन जैभारत